Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to Indian medical lecture. नया टॉपिक लेकर आप मिलेंगे Lipid Profile, ठीक है। पूरी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग एक एक पॉइंट एक एक चीज़ें आपको समझाऊंगा, हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। क्या क्या पैरामीटर्स का यहाँ पे क्या क्या रोल होता है, क्या बढ़ जाने पे कौन सी डिसीज, कम हो जाने पे कौन सी डिसीज, विथ डिसीज के ट्रीटमेंट के अकॉर्डिंग हम लोग Medicine के अकॉर्डिंग इस चीज़ को समझेंगे। यहाँ पे किस प्रकार के आप Medicine प्रिस्क्राइब कर सकते हो, किस प्रकार से Lipid को लोअर कर सकते हो, Lipid को कम किया जा सकता है, क्या क्या परिस्थितियाँ यहाँ पे बन सकती है Lipid बढ़ जाने पे। एक एक पॉइंट एक एक चीज़ों को मैं आपको बिल्कुल थ्योरी के अकॉर्डिंग समझाऊंगा। थोड़ा सा शांति रख के, धैर्य रख के ये वीडियो समझेगा, देखिएगा। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अपन लोग Lipid. Lipid में जो प्रोफाइल है जैसे कि Cholesterol, सबसे पहली चीज इन्होंने बताई है टोटल Cholesterol जो पेशेंट का है वो 150 यानी कि हाई होता है, 250 से इसका कम रहना चाहिए। एमजी पर डेसीलीटर में इसकी यूनिट यहाँ पे दी हुई है। मैं एक मार्कर ले लेता हूँ ताकि मैं आपको ईजिली इस चीज को समझा पाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले Cholesterol दिया हुआ है। Cholesterol के बाद जो जस्ट रिपोर्ट यहाँ पे दी हुई है, Cholesterol के बाद आई हुई है यहाँ पे ट्राइग्लिसराइड। ट्राइग्लिसराइड क्या होता है? ट्राइग्लिसराइड एक एनर्जी का सोर्स होता है गाइस, ठीक है। ये भी समझाऊंगा मैं आपको क्या होता है ट्राइग्लिसराइड, जो कि हमारे एडिपोज टिश्यू के अंदर एक एकत्रित रहता है और ये जरूरत पड़ने पे ऊर्जा का उत्पादन भी करता है, ठीक है। HDL क्या होता है, HDL क्या होता है, LDL क्या होता है, इसमें से कौन सा गुड Cholesterol है, कौन सा बैड Cholesterol है, सारी चीजें पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे रिपोर्ट में Cholesterol दिया है तो Cholesterol के बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिएगा, cholesterol is a wax, a wax and fat like substance which is found all body part in its circulative blood plasma, यानी कि Cholesterol वैक्स और फैट की तरह गाढ़ा पदार्थ होता है जो कि शरीर के सभी अंगों में शरीर के सभी अंगों में पाया जाता है और यह रक्त में उपस्थित प्लाज्मा के द्वारा पूरे शरीर में परिवहन करता है। सिंपल बात बोल रहा है बंदा कि ये कैसे परिवहन करता है कि ब्लड में पाया जाता है और प्लाज्मा के थ्रू ये ट्रेवल करता है। होता कहता है फैट, यानी कि एक वैक्स लाइक ये सब्सटेंस होता है, ठीक है। Some time of some type, some type of cholesterol are helpful for body and some are very harmful for our body. यानी कि बोल रहा है according to this cholesterol may be good and bad. Simple बात बोली, बहुत अच्छी चीज लिखी हुई है कि भैया Cholesterol जो होता है हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभकारी होता है और साथ ही साथ हानिकारक भी होता है। इस बेसिस पे Cholesterol दो प्रकार के होते हैं, अच्छा Cholesterol और बुरा Cholesterol, यानी कि गुड Cholesterol और बैड Cholesterol, ठीक है। अच्छा भी हो सकता है और बैड भी हो सकता है, ठीक है। ये हमारे बेसिक सी डिटेल थी। अब आते हैं हम लोग लिपोप्रोटीन के बारे में। गाइस लिपोप्रोटीन क्या होते हैं भैया, जो यहाँ पे आपको जो रिपोर्ट में जो टेस्ट में आता है ना, ट्राइग्लिसराइड, HDL, LDL, VLDL, ये Lipid Profile की पूरी रिपोर्ट है। इन सब को एक साथ में लिपोप्रोटीन के नाम से जाना गया है, ठीक है। इन सबको किस नाम से जाना गया है? लिपो देखिए गाइस, जब तक आप थ्योरी नहीं समझोगे तब तक आपको एक्चुअल में रिपोर्ट का मतलब ही नहीं समझ में आएगा। मुझे बहुत सारे लोग ब्लेम करते हैं, भाई क्या पढ़ा रहा, कौन पढ़ा रहा। मैं आपको पॉइंट टू पॉइंट चीज़ें समझाता हूँ तो कि आप लोगों को बेनिफिट हो उस चीज़ से। तो इन सबको मिला के हम लोग सिंपल नाम दिया है लिपोप्रोटीन। अब ये लिपोप्रोटीन क्या है गाइस, देखिएगा लिपोप्रोटीन क्या होता है। Lipoprotein molecular complex which is consist of lipid and protein. Lipoprotein जिसमें Lipid भी हो और प्रोटीन भी हो, इन दोनों के कॉम्बिनेशन को लिपोप्रोटीन के नाम से जाना गया है, ठीक है। Lipoprotein is a transport vehicle of lipid. Simple बात है, लिपोप्रोटीन क्या होता है? ट्रांसपोर्ट व्हीकल ऑफ Lipid, यानी कि Lipid को एक मोटरसाइकिल है, मोटरसाइकिल कौन है? प्रोटीन है, उसके ऊपर आके बैठ गया Lipid और वो ट्रांसफर करवा रहा है, इसे मिला के हमने लिपोप्रोटीन बोला, ठीक है। यह चीज ध्यान रखिएगा। अब देखिएगा, lipoprotein is delivered lipid component cholesterol triglyceride to various tissue for utilization. बोल रहा है कि जो लिपोप्रोटीन है ये Lipid वाले भाग, जैसे कि ये Lipid का भाग है, Cholesterol Lipid का ही भाग है, उसको क्या करता है, ट्रांसफर करवाता है ट्राइग्लिसराइड को। ट्राइग्लिसराइड एक एनर्जी का सोर्स है हमारे बॉडी में, इसको परिवहन करवाता है और जहां भी शरीर में ऊर्जा की आवश्यकता होती है वहां पे, जैसे कि हम लोग वेट लॉस करने की कोशिश करते, खाना कम खाते, खाना कम खाएंगे तो शरीर को ऊर्जा की जरूरत है, तो ऊर्जा फिर फैट टूटेगा, ठीक है। जब हमारे बॉडी में पूरी तरह से एनर्जी खत्म होगी तो फिर फैट जो टूटना स्टार्ट हो जाता है, फैट का मेटाबॉलिज्म स्टार्ट होता है, वो Cholesterol और Lipid जो ट्राइग्लिसराइड जो एडिपोज टिश्यू के अंदर आपका प्रेजेंट रहता है वो टूटने लगता है, वो कम होता है और फैट कम होता है, इसे हम लोग Lipid कहते हैं, ठीक है। ये हुआ लिपोप्रोटीन। अब देखो यहाँ तक मैंने आपको पूरा कॉम्प्लेक्स का मतलब बताया कि लिपोप्रोटीन का मतलब क्या होता है। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले HDL high density Cholesterol क्या होता है वो समझिएगा। हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन जिसे कहते हैं हाई डेंसिटी Cholesterol, ये क्या होता है? It is synthesized by intestine cell and release into blood circulation. छोटी आंत में बनता है आपका क्या, HDL, जिसे हाई डेंसिटी लिपो, जिसकी डेंसिटी हाई होती है, ठीक है। छोटी आंत की कोशिकाओं के द्वारा बनाया जाता है और यह सीधे रक्त परिवहन में छोड़ दिया जाता है, ब्लड सर्कुलेशन में डायरेक्टली छोड़ दिया जाता है। It take free cholesterol, इसका काम बता रहा हूं कि भैया इसका बनने का मतलब क्या है। It take free cholesterol from peripheral tissue and blood और सेंड इन the liver. देखना समझोगे, बहुत इंपॉर्टेंट। दवाइयाँ, आप डॉक्टर हो, आप मुझे पता है यहाँ पे आप दवाइयाँ पढ़ने आए हो, ये बकवास नहीं पढ़ने आए हो, बट भैया ये ही भगवान है एक तरह से। इस थ्योरी को जब तक आप कॉन्सेप्ट में क्लियर नहीं करोगे आपको Lipid Profile समझ में आना ही नहीं है। आप उल्टी सीधी दवाइयाँ प्रिस्क्राइब कर दोगे कोई मतलब नहीं जब तक आपको नॉलेज नहीं होगा, ठीक है। तो बोल रहा है कि it take, यानी कि यह Cholesterol को HDL यानी कि हाई डेंसिटी Cholesterol के बारे में पढ़ रहे हैं हम लोग। ये करता क्या है, ये हमारे ब्लड में या ब्लड में जो भी Cholesterol उपस्थित रहेगा उसको पकड़ेगा और लीवर में लाके उसका मेटाबॉलिज्म करेगा। ऐसा क्यों? इसीलिए इसे मैं it is also called good cholesterol, इसे मैं अच्छा Cholesterol कहूंगा। क्यों? क्यों कहूंगा भैया? मेरे ब्लड में अगर ज़्यादा Cholesterol बढ़ेगा तो मेरे हार्ट की जो वेल्व है वहां जाके फंसेगा, फिर हार्ट अटैक आएगा कि नहीं आएगा? आएगा ना। तो उस हार्ट अटैक के रिस्क को कम करता है, क्योंकि ये ब्लड में से क्या करता है, ब्लड, ये एक मोटरसाइकिल है, इस मोटरसाइकिल के ऊपर बैठाएगा किसको, जो Cholesterol है उसको, और बिठा के छोड़ देगा लीवर में, और लीवर में जाके इसका मेटाबॉलिज्म हो जाएगा, यानी कि ये टूट जाएगा, और टूटेगा तो ये ऑटोमेटिकली बॉडी से बाहर निकल जाएगा यूरिन के थ्रू। समझ में आया? तो यही चीज है कि it is also called good cholesterol. हम HDL को अच्छा Cholesterol भी मानते हैं, बट बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। नॉर्मल रेंज की बात करूं तो 30 से 60 mg पर डेसीलीटर यहाँ पे डेसीलीटर में लिया गया है। और जो रिपोर्ट की बात करूं, जैसे कि HDL high density lipoprotein 50 आया है, 40 से कम होता है, पर mg पर डेसीलीटर है ना, mg पर डेसीलीटर यूनिट का अंतर होता है, ज्यादातर रिपोर्ट में mg पर डेसीलीटर ही आता है, इतना ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। तो Cholesterol का HDL वाला भाग समझ में आया आपको, क्या क्या होता है कि भैया अच्छा Cholesterol क्यों कहते हैं इसको। अब मैं आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट आता है आपका VLDL, यानी कि ये नेक्स्ट वाला है ना, LDL है, यहाँ पे LDL की जगह पहले VLDL discuss कर लेते हैं। वेरी लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन क्या होता है भैया? It is synthesize in liver. अब ये बनता लीवर में है, जबकि हमने HDL पढ़ा था वो हमारी इंटेस्टाइन आंतों के अंदर बढ़ रहा था, पर ये हमारे लीवर के अंदर बनता है, synthesize from liver and from glycerol and fatty acid के मिक्सचर से ये बनता है VLDL, very low density lipoprotein, combination with hepatic cholesterol, ठीक है, जिसके अंदर कॉम्बिनेशन होता है हेपेटिक, ये लीवर के अंदर ग्लिसरॉल और वसीय अम्ल से बनता है और यह बाद में हेपेटिक Cholesterol में बदल जाता है, लीवर के Cholesterol में, लीवर के फैट में ये परिवर्तित हो जाता है very low density lipoprotein. It transport triglyceride from liver to peripheral tissue from energy need. अच्छी बात है, कोई बुरी बात नहीं है कि भैया ये जो Cholesterol है ट्राइग्लिसराइड को लीवर से ले जाता है वो पेरिफेरल टिश्यू तक भेज देता है जब ऊर्जा की, मतलब क्या होता है, लीवर में मेरा बहुत सारा फैट जमा हो गया, कौन सा वाला, Cholesterol जमा हो गया। अब उस Cholesterol को कौन इकट्ठा करेगा भैया, ट्राइग्लिसराइड वगैरह को, VLDL, very low density lipoprotein. और जब हम भूखे रहेंगे, हमें जरूरत रहेगी, हमारे सेल्स को एनर्जी की नीड रहेगी, तो वो ट्राइग्लिसराइड को हमारे लीवर से उठाएगा और उठा के हमारे शरीर के दूसरे भागों में छोड़ देगा, ताकि वो एनर्जी का यूटिलाइजेशन हो सके और लीवर में भी फैट की मात्रा नियंत्रित रहे। तो ठीक है भैया, कोई बेकार बात नहीं, VLDL very low density lipoprotein ठीक है। इसकी नॉर्मल रेंज यहाँ पे mg पर डेसीलीटर में ले लिए 20 से 40 mg पर डेसीलीटर होना चाहिए, ठीक है। ये हमने पढ़ा वेरी लो डेंसिटी Cholesterol 10 से 30 यानी कि एमजी पर डेसीलीटर 30 से कम होना चाहिए, ठीक है। अब देखो एन HDL यानी कि हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन, जिसे हम लोग बैड Cholesterol कहते हैं, क्यों कहते हैं, क्या होता है देखिएगा। It is synthesize in liver, बनता भैया लीवर में ही है, and it is part of VLDL। ये VLDL या कि पीछे पड़ा ना उसी का भाग होता है, बट इसकी डेंसिटी हाई हो जाती है, थोड़ा मोटा हो जाता है, ठीक है। It transport a cholesterol from liver to peripheral tissue. बहुत गलत बात बोली है कि यह Cholesterol को लीवर से लेकर पेरिफेरल टिश्यू यानी कि हमारे लीवर से Cholesterol को उठाता है और ब्लड में छोड़ देता है। अगर ये LDL ज़्यादा बना शरीर में तो ये ज़्यादा लीवर से Cholesterol उठाएगा और हमारे ब्लड में छोड़ेगा, और ब्लड का जो Cholesterol लेवल है Lipid का, वो Cholesterol लेवल हाई हो जाएगा, और जब जब Cholesterol लेवल हाई होता है तो हार्ट अटैक की कंडीशन बनती है। इसको कम करने के लिए जो दवाइयाँ प्रिस्क्राइब करते हैं वो मैं आगे बताऊंगा आपको। It is deposit in tissue and increase the fat, so it is called bad cholesterol. अब भैया बोल रहे हैं ये धीरे धीरे टिश्यू के अंदर जमा होने लगता है, इसीलिए इसे बुरा Cholesterol, जो फैट जमता है ना उस फैट के अंदर फैट जमने का कारण यही है कि LDL का लेवल, लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन का लेवल ज़्यादा है, यानी कि मोटा व्यक्ति है, फैट बढ़ रहा है, ये लीवर से Cholesterol को उठा के हमारे ब्लड में भेज रहा है, उसका ढंग से मेटाबॉलिज्म नहीं हो रहा है, इस वजह से हार्ट अटैक के चांसेस बढ़ जाते हैं। It is increase in blood then it responsible for cardiovascular disease, यानी कि यदि इसकी मात्रा बढ़ जाए तो यह हृदय रोग संबंधित बीमारी यानी कि कार्डियोवास्कुलर डिसीज का कारण बनता है, ठीक है। नॉर्मल रेंज 80 से लेकर 150 तक इसकी नॉर्मल रेंज होनी चाहिए एमजी पर डेसीलीटर में, ठीक है। ये देखा हमने। अब देखो ये तो हमारी रिपोर्ट कंप्लीट हुई भैया कि हमने इतनी रिपोर्ट के बारे में समझा। अब आते हैं इसकी Medicine के ऊपर। इसकी Medicine को एंटी हाइपरलिपिडेमिक ड्रग भी कहते हैं, है ना, एंटी हाइपरलिपिडेमिक ड्रग भी कहते हैं, Lipid लोअरिंग ड्रग भी कहते हैं, क्योंकि Lipid को कम करती है दवाई, ठीक है। This type of drug help to reducing level of lipid, ये Lipid की मात्रा को कम करती है, ठीक है। This type of drug also called lipid lowering drug, अभी बोला Lipid लोअरिंग ड्रग भी कहा जाता है। There this also helpful reducing lipoprotein, ये लिपोप्रोटीन की मात्रा कम करती है Lipid लोअरिंग ड्रग या फिर एंटी हाइपरलिपिडेमिक ड्रग। देखिएगा कौन कौन, सबसे पहली Medicine आती है हमारी लिप्टर। Medicine का नाम है लिप्टर, इसके अंदर कंपोजिशन होता है एट्रोवेस्टेटिन, ठीक है। 40 एमजी की टेबलेट आती है लिप्टर, 40 एमजी की टेबलेट होती है, फिल्म कोटेड टेबलेट है। एट्रोवेस्टेटिन इसके अंदर कंपोजिशन आया जाता है, eight twenty eight film coated tablet होती है, 40 एमजी की मिलती है, ठीक है।
नाम जो है लिप्टर के नाम से मिलेगी। डोजेस 40 mg OD दिन में एक बार इस दवाई को देना पड़ता है, 40 mg याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो दवाई हमारी आती है Lipid यानी कि वसा कम करने वाली, वो होती है सिम्वो सिम्वोटिन। सिम्वोटिन के नाम से मिलती है, इसके अंदर होता है सिम्वोवेस्टेटिन कंपोजिशन पाया जाता है, ठीक है। सिम्वोवेस्टेटिन के होता है टेन एम जी की टेबलेट अवेलेबल है, ठीक है। टेन एम जी की टेबलेट ओडी दिन में एक बार इस Medicine को प्रिस्क्राइब किया जाता है, ठीक है। और वैसे भी पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है उसको कितने एमजी में डोजेस देना है, कितना ज़्यादा High cholesterol है और कौन से Medicine प्रिस्क्राइब करना है, पहले उसको देखना पड़ेगा। बट ये Medicine प्रिस्क्राइब की जाती है सिम्वोवेस्टेटिन में, ठीक है। नेक्स्ट आती है हमारी प्रावेस्टेटिन। प्रावेस्टेटिन के अंदर जो कंपोजिशन, जो ड्रग सोल्ट होता है वो होता है प्रावेस्टेटिन सोडियम, ठीक है। प्रावेस्टेटिन सोडियम जो होता है 40 mg की ये टेबलेट है, ठीक है। 28 टेबलेट का पूरा पत्ता होता है ये। 40 mg OD दिन में एक बार इस टेबलेट को प्रिस्क्राइब की जाती है, ठीक है। कितने लंबे समय तक देना है ये पेशेंट की सीवियरिटी के ऊपर ही डिपेंड करता है, ठीक है। किसी को 7 दिन, 8 दिन, 15 दिन, 1 मंथ, पेशेंट की सीवियरिटी के हिसाब से, है ना। और अगर उसकी कंडीशन खराब होती है तो ये और एक्सटेंड भी की जा सकती है, ठीक है। नेक्स्ट आती है लोवास्टेटिन, ये सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है। लोवास्टेटिन के अंदर 20 mg की टेबलेट है, ओडी दिन में एक बार दी जाती है। लोवास्टेटिन टेबलेट होती है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ये टेबलेट भी बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती है पेशेंट को Lipid लोअरिंग के समय। एक आती है आपके पीटासेफ, पीटासेफ के नाम से मिलती है। पीटावेस्टेटिन 2 mg की टेबलेट दिन में एक बार ही इसको दी जाती है। पीटावेस्टेटिन के हमें 2 mg की टेबलेट है, वन टाइम प्रिस्क्राइब की जाएगी पीटासेफ के नाम से। पीटासेफ 2 के नाम से आपको मार्केट में ये दवाई मिल जाती है। गाइज आपको समझ में अगर आया हो इस तरह का नोट्स अगर आपको चाहिए, हमारी बुक जो इस तरह की चाहिए, 2 बुक 3 बुक हम प्रोवाइड करेंगे पीडीएफ के फॉर्म में। ये हमारी एप्लीकेशन है Indian medical lecture, play store के ऊपर मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में कमेंट में भी इसकी लिंक होगी, वहां से आप इसको डाउनलोड करो। और हमारा ये कोर्स है मेडिकल बुक खरीदी, इसमें 3 बुक की पीडीएफ देते हैं, पूरा हमारा online course medicine disease treatment से रिलेटेड हिंदी इंग्लिश भाषा में देते हैं, सबको आप डाउनलोड कर सकते हो, प्रिंट करवा सकते हो। इसमें एक साल की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलती है, एक साल तक हम बहुत सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करते हैं। गाइस प्रॉमिस करता हूँ आप इसको ज्वाइन करो, बहुत सारा आपको इसमें सीखने को मिलेगा, ठीक है। 950 इसका प्राइस है, 950 रुपये में एक साल तक इसमें विथ हम लोग सर्टिफिकेट भी आपको प्रोवाइड करते हैं, बेसिक नॉलेज का, एक एक्सपीरियंस नॉलेज का हमारी तरफ से सर्टिफिकेट भी आपको दिया जाता है, ठीक है। सारी चीज़ें डिजिटल ही रहती है, कलर प्रिंट मिलेगी आपको, बुक की पूरी कलर मिलेगी, आप उसको कलर प्रिंट करवा सकते हो आपके अकॉर्डिंग अगर आप चाहो तो। Thank you for watching guys, आपका अपना Indian Medical Lecture.